Hello everyone, welcome back to the channel Ashima classes. तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे इंटरकल्चर कम्युनिकेशन, इसका मीनिंग, इंपॉर्टेंस एंड कुछ एग्जांपल्स। और हाँ गाइज, मैं Personality Development and Communication के और भी चैप्टर्स के अलग-अलग टॉपिक्स पर बहुत सारी वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ, तो आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर और भी वीडियोस को देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे दिया है, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's get start. Communication, जिसका मीनिंग आप सभी जानते हैं, हम जब किसी से इंटरेक्ट करते हैं, अपनी फीलिंग्स, आइडियाज़, इमोशंस को दूसरे के साथ शेयर करते हैं तो वो कहलाता है कम्युनिकेशन। लेकिन इंटरकल्चर कम्युनिकेशन क्या होता है? जब हम किसी डिफरेंट कल्चर के लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, उनसे कम्युनिकेट करते हैं, वो कहलाता है हमारा इंटरकल्चर कम्युनिकेशन। डिफरेंट कल्चर मतलब उनकी लैंग्वेज भी डिफरेंस है, उनका ड्रेसिंग सेंस, उनका एटीट्यूड सब डिफरेंस है हमारे से, उनके बिलीव, नॉर्म्स सब डिफरेंट है। ठीक है, तो और अच्छे से समझने के लिए हम इसका मीनिंग देख लेते हैं। The communication among people of different culture is called intercultural communication. जब हम डिफरेंट कल्चर के लोगों से कम्युनिकेशन करते हैं तो वो कहलाता है हमारा इंटरकल्चर कम्युनिकेशन। और ये जो इंटरकल्चर कम्युनिकेशन है एक कंट्री के अंदर भी हो सकता है, या फिर आप किसी कंट्री से बाहर गए हैं तब आप डिफरेंट कल्चर के लोगों से मिल रहे हैं तब भी ये इंटरकल्चर कम्युनिकेशन हो सकता है। देखिए, it can occur within a country among people of different culture. अगर एक कंट्री में ही डिफरेंट कल्चर के लोग रहते हैं, जैसे हमारा इंडिया है, इसमें गुजराती, मराठी, साउथ इंडियन लोग, तो सबकी जो लैंग्वेज है वो भी डिफरेंट है, ड्रेसिंग सेंस भी थोड़ा थोड़ा अलग है सबका। तो ये क्या है, डिफरेंट डिफरेंट कल्चर के लोग हैं। यहाँ पर भी हमें इंटरकल्चर कम्युनिकेशन की नीड पड़ जाती है। तो एक कंट्री के अंदर भी इंटरकल्चर कम्युनिकेशन पाया जाता है। It can also happen when a person from one country goes into another country and interact with people there. ये वहाँ पर भी हैपन हो जाता है जब एक कंट्री से दूसरी कंट्री में लोग जाते हैं और वहाँ के लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, वहाँ के लोगों से बातचीत करते हैं। अब एक कंट्री से दूसरी कंट्री में आप गए हैं तो आपको ऑफ कोर्स वहाँ पर डिफरेंट कल्चर के लोग मिलेंगे, जिनकी लैंग्वेज भी अलग होगी, उनका ड्रेसिंग सेंस भी अलग होगा, तो वहाँ पर आपको इंटरकल्चर कम्युनिकेशन आना चाहिए। Intercultural communication in the global context means that people from different countries having different culture meet and communicate with each other. Intercultural communication में ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट होता है। इसका क्या मतलब है कि जब डिफरेंट कल्चर के लोगों से आप मिलते हैं, उनसे कम्युनिकेट करते हैं डिफरेंट कंट्री में जाकर, तो यही कहलाता है हमारा ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट। इससे क्या है, हमारे दूसरी कंट्री के साथ रिलेशन भी अच्छा होता है और अपना बिजनेस भी इजीली वहाँ पर चला सकते हैं इंटरकल्चर कम्युनिकेशन से। अब देखिए, Importance of intercultural communication, इसके क्या इंपॉर्टेंस है, ये क्यों ज़रूरी है या फिर इसकी क्या नीड है इंटरकल्चर कम्युनिकेशन की। फर्स्ट हमारा intercultural communication has become a requirement in the modern world as the distance has been squeezed and people travel from one country to another country for various important task. Intercultural communication की जो रिक्वायरमेंट है मॉडर्न वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि जो डिस्टेंस है वो बिल्कुल सिकुड़ से गए हैं। लोग एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने लग गए हैं, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में बहुत ज़्यादा जाने लग गए हैं वेरियस इंपॉर्टेंट टास्क की वजह से। अब देखिए, firstly international business required interacting with people of different culture. International business में रिक्वायरमेंट होती है कि आपको इंटरेक्ट करना पड़ेगा डिफरेंट कल्चर के लोगों के साथ, क्योंकि आप इंटरनेशनल लेवल पर बिजनेस चला रहे हैं, बाहर जाकर अपना बिजनेस ग्रो कर रहे हैं, तो आपको उनके लैंग्वेज, उनके ड्रेसिंग सेंस है ना, उनके बिलीफ्स, नॉर्म, सबका उनका एटीट्यूड कैसा है, सबके बारे में आपको नॉलेज रखनी होगी, तभी वहाँ पर आप पर अपना बिजनेस ग्रो कर पाएंगे। अब नेक्स्ट है हमारा सेकंड, देखिए, many young people go to other countries for education and have to live there for a few years. बहुत ज़्यादा यंग पीपल्स एजुकेशन के लिए भी जाते हैं बाहर कंट्रीज़ में, तो वहाँ पर भी इंटरकल्चर कम्युनिकेशन की हमको नीड पड़ती है। तो इंटरकल्चर कम्युनिकेशन यहाँ पर भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, क्योंकि लोग अगर एजुकेशन के लिए गए हैं तो वो वहाँ के टीचर से इंटरेक्ट करेंगे, वहाँ के स्टूडेंट से इंटरेक्ट करेंगे, तो उन्हें कम्युनिकेट करना पड़ सकता है वहाँ के लोगों से। तो यहाँ पर इंटरकल्चर कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। Thirdly, people go to other countries for their jobs and they have to live and interact with peoples there. अगर लोग अदर कंट्रीज़ में जाकर जॉब करते हैं तो वहाँ पे उनको रहना पड़ेगा। अब वो वहाँ रह रहे हैं तो वो वहाँ के लोगों से इंटरेक्ट करेंगे, वहाँ से कम्युनिकेट उन्हें करना पड़ेगा वहाँ के कल्चर के लोगों से। तो यहाँ पर भी इंटरकल्चर कम्युनिकेशन एक इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। Finally, a great number of tourist visit other countries every year to enjoy their beauties. अगर हम कहीं टूरिस्ट पर गए हैं, विजिट करने गए हैं, तो हमें वहाँ पर ऑफ कोर्स सी बात है कि वहाँ के कल्चर के लोग मिलेंगे, वहाँ पे हमें उनसे बातचीत करनी पड़ ही जाएगी। होटल्स में रहेंगे तो हमें ये तो नहीं हमारे लैंग्वेज के लोग मिल जाएंगे, तो वहाँ की लैंग्वेज, वहाँ का कल्चर सब अलग होगा अगर हम कहीं बाहर घूमने गए हैं। तो यहाँ पर भी एक इंपॉर्टेंट रोल निभाता है intercultural communication. All the circumstances show that intercultural communication is very common. ये सभी सर्कमस्टांसेस क्या शो करते हैं कि इंटरकल्चर कम्युनिकेशन कितना कॉमन हो गया है सभी के लिए। इज़ वर्थ स्टडिंग, तो इसको पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है इन सभी वजहों से।
देखिए examples of intercultural communication. First है in America people shake hand and even hug each other. America में जब लोग मीट करते हैं एक दूसरे से तो वो क्या करते हैं, हैंडशेक करते हैं एंड हग करते हैं, गले लगाते हैं। लेकिन इंडिया में क्या होता है, we just join hands and say नमस्कार। तो ये क्या है, वहाँ का कल्चर है और ये हमारे यहाँ का कल्चर है। तो ये भी आएगा इंटरकल्चर कम्युनिकेशन में। ये भी हमें पता होना चाहिए कि किसके यहाँ पर कैसा करते हैं। अगर हम अमेरिका में जा रहे हैं तो हमें उनका कल्चर पता होना चाहिए, अगर वो हमारे यहाँ आ रहे हैं तो उन्हें हमारा कल्चर पता होना चाहिए। In India maintain eye contact in between the conversation, it shows his personality. अगर इंडिया में आप बातचीत करते समय मेंटेन रखते हैं अपना आई कॉन्टैक्ट, मतलब नज़रें मिलाकर आप बात करते हैं, तो आप क्या शो करते हैं कि आपकी पर्सनैलिटी कैसी है, आप में कितना कॉन्फिडेंस है, आपको सामने वाले पर्सन में कितना इंटरेस्ट है। इंडिया में ये समझा जाता है। लेकिन वहीं अगर आप एशियन में देखेंगे तो वहाँ पर डायरेक्ट आई कांटेक्ट को किस फॉर्म में लिया जाता है, डिसरिस्पेक्ट में। तो ये भी वहाँ का कल्चर है, इसे भी हमें स्टडी करना चाहिए अगर आप एशियन में जाते हैं। ये सब एग्जाम्पल हैं, इनमें से कोई भी एग्जाम्पल आप एग्जाम में लिख कर आ सकते हैं। A man from Tamil Nadu is linguistically and culturally different from a man of North India. ऐसे ही एक इंडिया के अंदर भी हो सकता है इंटरकल्चर कम्युनिकेशन। जैसे मैंने अभी बताया इंटरकल्चर कम्युनिकेशन बाहर जाएंगे आप तब भी देखने को मिलेगा, एक कंट्री के अंदर भी हो सकता है ये, एक कंट्री के लोगों के बीच। जैसे इंडिया में तमिलनाडु का जो इंसान है उसकी लैंग्वेज भी अलग है, उसका ड्रेसिंग सेंस भी अलग है, तो वो नॉर्थ इंडिया के जो मैन है उससे बातचीत नहीं कर पाएगा, उसको उसकी लैंग्वेज को समझ ही नहीं पाएगा। तो इसके लिए क्या करना होगा उन्हें, they use common set of symbols. तो उनको कॉमन सेट ऑफ सिंबल्स का यूज़ करना पड़ेगा, कुछ ऐसे सिंबल्स यूज़ करने पड़ेंगे जिससे दोनों को बात समझ आए, दोनों के लिए मीनिंग एक ही हो। कोई ऐसी कॉमन लैंग्वेज का यूज़ करना पड़ेगा, जैसे इंग्लिश है, या तो इंग्लिश का यूज़ करना पड़ेगा या किसी सिंबल का, जिससे दोनों को वो बात समझ आ जाए। तो एक कंट्री के अंदर भी हमने देखा इंटरकल्चर कम्युनिकेशन होता है, एक कंट्री से आप बाहर जाते हैं तब भी इंटरकल्चर कम्युनिकेशन की आपको नीड पड़ती है। तो ये सभी एग्जाम्पल्स थे इंटरकल्चर कम्युनिकेशन के। आई होप आप लोगों को इंटरकल्चर कम्युनिकेशन का मीनिंग, इसके इम्पॉर्टेंस और इसके कुछ एग्जाम्पल्स ये समझ आए होंगे। आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन भी बना रहे। Thanks for watching.